हेलो दोस्तों, मैं Aryan Tyagi और आज हम कंपेयर कर रहे हैं भाई आपकी virtus का टॉप लाइन और अपना सामने जो खड़ा रेड में gt plus variant ठीक है। इन दोनों कंपैरिजन करने वाले भाई अच्छे से बात करेंगे डिटेल में कि क्या एक्स्ट्रा भाई इसमें मिलता है। लगभग दो लाख बीस हज़ार आपको एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं gt plus के लिए। सबसे पहली चीज़ तो भाई यही देख लो, यहाँ पर स्पॉइलर मिलता है, इस वाली गाड़ी में टॉप लाइन में नहीं मिलता। और ऑन रोड जाते आते ना गाड़ी की कीमत में डिफरेंस लगभग तीन साढ़े तीन लाख का आ जाता है। तो ये एक चीज़ है, आप कंपेयर कर लेना भाई अपने हिसाब से। एलॉय व्हील देखो इसमें ऐसे मिलते हैं, gt plus में इस तरह के ब्लैक एलॉय देखने के लिए मिलते हैं। बाकी दोनों में सेम ही टायर साइज देखने के लिए मिलता है। और अगर इनकी टेल लाइट की बात करें तो ये भी आपकी सेम ही देखने के लिए मिलते हैं। एलईडी टेल लाइट दोनों में देखने के लिए मिल जाती हैं। अब जाते हैं आगे, आगे से देखते हैं क्या डिफरेंस मिलता है। आपको विजिबल डिफरेंस यहाँ पर दिख रहा होगा भाई, देखो छत उसकी ब्लैक मिलती है, इसके ओ आर वी यहाँ पर ब्लैक देखने के लिए मिलते हैं, इसके नॉर्मल मिलते हैं, बॉडी कलर, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस हो गया, मतलब बहुत ही माइनर माइनर डिफरेंसेस हैं। बाकी इंजन का एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। अगर बात करें भाई हेडलाइट की, इसमें एलईडी हेडलाइट मिलती है, फिर डीआरएल दोनों में ही आपकी सेम मिलती है, लेकिन यहाँ पर इस वाले जीटी वेरिएंट में यहाँ पर जीटी की बैजिंग मिलती है, इसमें आपको नहीं मिलती, इसमें भी आपको सेम ही हेडलाइट देखने के लिए मिलती है, वही डीआरएल वगैरह सभी चीज़ मिल जाती है। फोक्सवैगन का लोगो और फोग लैम्प वगैरह दोनों ही गाड़ियों में देखने के लिए मिलता है। और अगर इसकी छत की बात करें तो भाई इसमें ब्लैक मिलती है, इसमें आपको नॉर्मल ही देखने के लिए मिलती है। एक डिफरेंस ये यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। अब टॉप लाइन में अंदर चलते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। सबसे पहली चीज़ तो आप यहाँ पर नोटिस करोगे भाई डुअल टोन में इंटीरियर मिलता है, ब्लैक और बेज काफ़ी शानदार लगता है देखने में। और अगर अंदर की बात करें तो यहाँ पर भी आपकी सेम चीज़ ही कैरी फॉरवर्ड हो रही है, वही आपका इंटीरियर मिलता है। सीट्स वगैरह भी आपकी बेज कलर में ही देखने के लिए मिलते हैं। और जैसे आप गाड़ी में अंदर बैठते हो तो यहाँ पर एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हो कि भाई इसमें थोड़ा सोबर इंटीरियर मिलता है और उसमें पूरा स्पोर्टी लुक अपना देखने के लिए मिलती है। स्टीयरिंग वगैरह की अगर बात करें तो भाई बीच में आपको फोक्सवैगन का लोगो, लेफ्ट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल देखने के लिए मिलते हैं और राइट साइड में आपको एमआईडी वगैरह के कंट्रोल देखने के लिए मिल जाते हैं। डिगेट स्टीयरिंग के साथ यहाँ पर भाई आपको दो तीन शेड यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। ब्लैक क्रोम मिलता है, यहाँ पर रफ ब्लैक मिलता है और नीचे अपना बेज देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। बाकी अगर सिस्टम वगैरह की बात करें तो भाई दस इंच का सिस्टम मिलता है विद आठ स्पीकर और नीचे अपना ऑटोमेटिक एसी वगैरह सब चीज़ देखने के लिए मिल जाती है। भाई ये वाला वेरिएंट आपको ऑटोमेटिक मैनुअल दोनों में मिलता है, लेकिन जीटी की अगर बात करें तो वो सिर्फ आपको ऑटोमेटिक में देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर देख लो भाई स्पेस वगैरह थोड़ा मिल जाता है, आर्मरेस्ट वगैरह, और सीट्स में थोड़ा सा डिफरेंस है, उसकी ब्लैक देखने के लिए मिलती है और इसकी यहाँ पर बेज मिल रही है, मैं उसकी भी दिखाऊंगा प्रॉपर। यहाँ पर सनरूफ वगैरह मिल जाता है, ये इसके ब्लाइंड्स वगैरह मैनुअल होते हैं। बाकी भाई एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह तो इसमें देखने के लिए मिलता ही है, ग्लव बॉक्स वगैरह डिसेंट मिल जाता है। मतलब ये सारी चीज़ें सेम है, तब भी मैं आपको एक बार दिखा रहा हूँ कि शॉर्ट कंपेरिजन आप कर सकते हो, ठीक है। देख लो एक बार, यहाँ पर टिकट होल्डर वगैरह भी देखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं भाई गाड़ी में पीछे। पता हम क्रिस्प रखना चाहता हूँ इस वीडियो को मैं कि आपको एक मेजर डिफरेंस आपको पता चलना है कि क्या होते हैं, और सिर्फ छः सात मिनट का ये वीडियो होने वाला है, ठीक है। अगर पीछे की बात करें तो यहाँ पर भी आपको सेम ड्यूअल टोन इंटीरियर देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर भाई बीच में आर्मरेस्ट वगैरह कप होल्डर के साथ और अपना एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। और यहाँ पर रियर एसी वेंट भी दोनों ही गाड़ियों में देखने के लिए मिलता है। सी टाइप दो पीछे सॉकेट भी देखने के लिए मिल जाते हैं अपना फोन वगैरह चार्ज करने के लिए। और ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हो भाई लाइट भी इसमें देखने के लिए मिल जाती है। अब चलते हैं भाई गाड़ी में पीछे, पीछे की तरफ और देख लेते हैं क्या एक्स्ट्रा चीज़ इस गाड़ी में देखने के लिए मिलती है। सबसे पहला मेजर डिफरेंस पीछे से यही देखने को मिलेगा कि भाई स्पॉयलर्स वाली गाड़ी में नहीं मिलता। बाकी अगर बूट स्पेस की बात करें भाई 521 लीटर का बूट स्पेस देखने के लिए मिलता है। यार बूट स्पेस virtus में वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छा देखने के लिए मिलता है और लेंथ वगैरह भी गाड़ी की काफ़ी लंबी देखने के लिए मिल जाती है। सबसे लंबी गाड़ी है भाई अपने सेगमेंट की, इससे लंबी गाड़ी कोई भी नहीं है इंडियन मार्केट में जो इस कैटेगरी में आती है, ठीक है। टेल लाइट देख लो भाई, एलईडी टेल लाइट यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, फोक्सवैगन का लोगो, virtus की बैजिंग और अपने पीछे टीएसआई की बैजिंग। अब चलते हैं भाई जीटी में सबसे पहला डिफरेंस आपको दिख रहा होगा भाई, पीछे स्पॉयलर्स वाली गाड़ी में देखने के लिए मिलता है। बाकी जीटी की बैजिंग यहाँ पर मिलती है और ऊपर यहाँ पर भाई छत भी इस गाड़ी की ब्लैक प्रॉपर देखने के लिए मिलती है, कंपनी करके दे रही है भाई, ठीक है, आपको बाहर से कराने की कोई भी जरूरत नहीं है। बाकी अगर इंटीरियर पे आते हैं तो यहाँ पर आपको ड्यूल टोन इंटीरियर सेम देखने के लिए मिलता है, लेकिन भाई सीट में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए मिलता है। ब्लैक सीट मिलती है और रेड कलर की स्टिचिंग यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, ठीक है। आर्मरेस्ट वगैरह सब चीज़ यहाँ पर मिल रही है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह सब चीज़ सेम है, एसी वगैरह सब चीज़ यहाँ पर सेम ही देखने के लिए इस वाली गाड़ी में भी मिलती है। बाकी जो मेजर डिफरेंस है भाई, इस गाड़ी में आपको 1500 सीसी का इंजन देखने के लिए मिलता है, जो आपकी 147 बीएचपी की पावर निकालता है। इंटीरियर यहाँ से देखो, यहाँ पर ब्लैक का थोड़ा एसेंट देखने के लिए मिल जाता है, लॉक अनलॉक, ठीक है, नीचे पावर विंडो वगैरह कंट्रोल और अपना बॉटल होल्डर स्पीकर वगैरह तो देखने के लिए गाड़ी में मिलती हैं। एडजस्टेबल सीट भाई दोनों ही गाड़ियों में देखने के लिए मिलते हैं और दोनों ही गाड़ियों में भाई वेंटिलेटेड सीट्स भी आपको देखने के लिए मिल जाती हैं फ्रंट वाली, ठीक है। बाकी इस वाली गाड़ी में बैठ कर आपको स्पोर्टी फील तो आती है और यार सीट्स तो और भी चार चाँद लगा रही है भाई, ब्लैक सीट मिलती है, लेदराइट प्रॉपर स्टिचिंग वगैरह भी यहाँ पर प्रॉपर रेड ही करके दे रखी है, ठीक है। और चाबी की अगर बात करें भाई, दोनों की सेम एग्जैक्टली यही चाबी मिलती है, चाबी में कोई भी डिफरेंस नहीं है। लॉक अनलॉक और अपना बूट ओपनिंग के लिए तीन ही बटन यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। आपको ये फ्लिप की मिलती है, इसका कुछ यूज़ नहीं है क्योंकि पुश स्टार्ट बटन भाई दोनों ही गाड़ियों में दे रखा है, तो वो एक चीज़ होगी, ठीक है। अब भाई बात कर लेते हैं, इससे पहले तो ऑन कर लेते हैं, पुश स्टार्ट बटन दबाओ नॉर्मल, गाड़ी भाई ऑन जाती है। और जैसे ही आप ऑन करते हो म्यूजिक सिस्टम पे आपको जीटी लिखा हुआ मिलता है इस तरह से, ठीक है। उस वाली गाड़ी में वो नहीं मिलता। अगर इसकी बात करें भाई आठ इंच की आपको एमआईडी देखने को मिलती है दोनों ही गाड़ियों में। यहाँ पर थोड़ा रेड थीम यहाँ पर दे रखा है कंपनी वालों ने, बाकी आप इन्हें चेंज वगैरह कर सकते हो इधर से, जो भी आपको मोड सेट करना है यहीं से आप इन्हें चेंज कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। मतलब पूरी एमआईडी कंट्रोल आप इधर से कर सकते हो, इधर आपके क्रूज कंट्रोल देखने के लिए मिल जाते हैं। बाकी आप इधर से वॉल्यूम वगैरह कंट्रोल कर सकते हो। तो ये इधर की साइड हो गया भाई, बीच में फोक्सवैगन का लोगो तो मिलता ही है। और यहाँ पर आपको रेड एसेंट देखने को मिलते हैं gt plus में। नीचे की अगर बात करें यहाँ पर हेडलाइट लेवलर, और देखो इंजन के बाद अगर कोई डिफरेंस इस गाड़ी में दिखता है ना तो वो इंटीरियर में ही देखने के लिए मिलता है। रेड एसेंट प्रॉपर यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं और अपना डोर पे भी वो कैरी फॉरवर्ड हो रहे हैं उधर की साइड भी, तो ये अच्छा कहीं ना कहीं देखने में लगता है यार, ठीक है। एनहेंस तो कर ही देता है इसके लुक को और स्पोर्टी भी बना देता है। पीछे नहीं मिलते हैं रेड एसेंट, आगे सिर्फ देखने के लिए मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ों के भाई सेम सिस्टम मिलता है दस इंच का आठ स्पीकर के साथ। यहाँ पर नीचे एसी वेंट और यहाँ पर नीचे भाई ऑटोमेटिक एसी वही सेम आपको देखने के लिए मिलता है। वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन भी आपको दोनों ही वेरिएंट में देखने के लिए मिल जाता है। बाकी इस वाले वेरिएंट में सिर्फ आपको ऑटोमेटिक ऑप्शन ही मिलता है, मैनुअल का ऑप्शन इस वाले वेरिएंट में नहीं मिलता है। यहाँ पर कंट्रोल्स वगैरह मिल जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर पुश स्टार्ट बटन भी इसमें देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पर दो कप होल्डर हो गए, ट्वेल्व वोल्ट सॉकेट हो गया, तो ये सारी चीज़ें इधर की साइड हो गई। और यहाँ पर आर्मरेस्ट भी आपको ब्लैक ही देखने के लिए मिलता है, काफी डीप है, आराम से आप इसमें सामान वगैरह अपना रख सकते हो। स्टिचिंग वगैरह इस पे भी यहाँ पर हो रखी है। बाकी अगर gt plus इस वाले वेरिएंट के बाद एक्स शोरूम कीमत की बात करें तो अट्ठारह लाख बयालीस हजार इसकी एक्स शोरूम कीमत आपको पड़ती है। और टॉप लाइन ऑटोमेटिक की एक्स शोरूम कीमत है भाई सोलह लाख, ठीक है। यहाँ पर सनरूफ वगैरह मिल जाता है दोनों ही गाड़ियों में। यहाँ पर ब्लाइंड्स इसमें मैनुअल ही देखने के लिए मिलते हैं, ऑटोमेटिक नहीं होते। इधर वैनिटी मिरर वगैरह हो गया, ठीक है। बीच में यहाँ पर आपको भाई I R V भी इसमें ऑटोमेटिक ही देखने के लिए मिलता है दोनों ही गाड़ियों में। तो ये सारी चीज़ें हो गई।
भाई देखो फील तो इस गाड़ी में कहीं ना कहीं आती है यार, ठीक है? मतलब स्पोर्टी है, कहीं ना कहीं आप पैसे दे रहे हो तो इंजन परफॉर्मेंस भी आपको बेहतर मिल रही है और आपको लुक भी थोड़ी बहुत बेहतर ही देखने के लिए मिल जाती है। बाकी अपनी चॉइस है यार, अगर देखो आप पे पैसे की कमी नहीं है तो बिल्कुल आप इसके लिए जा सकते हो। अगर आप इंजन को लेके बहुत ज़्यादा ऐसे होते हो कि भाई तगड़ा चाहिए, और इसमें आपको वन सेवेंटी नाइन एमएम का ग्राउंड क्लियरेंस भी देखने के लिए मिल जाता है दोनों ही गाड़ियों में। बाकी जो सेम चीज़ है ना दोनों गाड़ियों में, उनकी बात नहीं कर रहा, आप उनके लिए भाई सेपरेट video चैनल पर है, आप उसे देख सकते हो। कलर भी भाई आपको कई सारे देखने के लिए मिल जाते हैं। तीन तो देखो हमारे सामने खड़े हैं भाई, रेड हो गया, ठीक है, इधर आपका येलो हो गया और उधर आपका व्हाइट हो गया। तो ये सारे कलर भी देखने के मिलते हैं। व्हाइट तो भाई बहुत ही शानदार लगता है देखने में। और virtus के सभी वेरिएंट की वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो भाई आपकी चॉइस है, आपको क्या लेना है। आप इस पे 16 लाख खर्चना पसंद करोगे ऑटोमेटिक पर, ठीक है, टॉप लाइन, या आप gt लेना चाहोगे भाई थोड़े एक्स्ट्रा पैसे डालकर। बाकी इस तरह की चीज़ें तो आपको इसमें एक्स्ट्रा मिलने ही वाली हैं। तो भाई कैसी लगी video यार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर से कर लें। और video देखने के लिए और इतना टाइम निकालने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और सजेशंस वगैरह यार दे दिया करो कमेंट सेक्शन में, उससे काफ़ी हेल्प हो जाती है।